हेलो दोस्तों, स्वागत है government education में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हिंदी का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक देखेंगे, जिसे गद्यांश और पद्यांश कहा जाता है। तो हम इसमें गद्यांश देखेंगे। ओके, तो गद्यांश बेसिकली क्या होता है, आपको एक आर्टिकल दे दिया जाएगा और आपको क्वेश्चन दे दिए जा दे दिए जाते हैं। तो उनका जो गद्यांश दिया होता है उसमें से आपको आंसर निकालना रहता है कि जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर सही क्या है। ओके, तो एक आर्टिकल की तरह ही होता है, आप पैसेज भी मान सकते हो उसे। तो हिंदी में जो है वो गद्यांश है और ये पाँच नंबर का आता है। ओके, तो बहुत ही आसान आता है, पाँच नंबर का आता है, बहुत ही आसान आता है। तो इन पाँच नंबरों को ना आप बिल्कुल सही तरीके से अगर सही करोगे और जल्दी कर पाओगे तो बहुत ही आ, बहुत ही अच्छा है। क्योंकि करते तो सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन बहुत सारे हैं तो टाइम लगा लेते हैं काफ़ी। तो मैं यहाँ पर कुछ तरीके बताऊंगा जिससे आपको आसानी से सॉल्व करने में हेल्प मिलेगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले मैं हमने मुहावरे का वीडियो जो है अपलोड किया था, तो 2017 में जो MP police में एसआई में मुहावरे पूछे गए थे, तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा तो यहाँ पर एक आई का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हो। और ये जो है वो हम गद्यांश देख रहे हैं, जो कि ये भी 2017 में आए हुए हैं। तो इसमें मैंने पूरे सभी के पेपरों के नहीं लिए हैं, तो मैं आपको दो तीन पेपर के उठा के लिए हुए हैं, तो उन्हीं को जो है एक्सप्लेन करूँगा और बाकी आप खुद सॉल्व कीजिएगा, आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट है, ये हमें गद्यांश दिया हुआ है और प्रश्न दिए होते हैं, पांच प्रश्न दिए होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, तो जो प्रश्न दिए होते हैं, क्वेश्चन दिए होते हैं, तो उनको पढ़ लिया करो, उसके बाद जो है ये आप गद्यांश पढ़ा करो। ओके, तो इससे आपको क्या फ़ायदा होगा कि आपने क्वेश्चन जो है आपके माइंड में एक बार क्लिक कर जाएगा कि हाँ ये क्वेश्चन पूछा गया है, और वहीं से जो लाइन आपको पढ़ोगे ना तो वहाँ से एकदम से क्लिक कर जाएगा, तो वहाँ से उठा के सीधा आप आंसर लगा सकते हो। अब मान लो आपने पूरा पैसेज पढ़ लिया, फिर आप जो है प्रश्न पढ़ रहे हो, ठीक है, तो वो टाइम लगेगा, प्रश्न पढ़ोगे फिर अगला प्रश्न पढ़ोगे तो फिर ढूंढोगे, ढूंढोगे कि नहीं ढूंढोगे कि भाई कहाँ पे पढ़ा था, मैंने पढ़ा तो था, तो टाइम आपको ज़्यादा लग जाता है। तो पहले क्वेश्चन पढ़ लिया करो, उसके बाद जो है वो ये गद्यांश पढ़ा किया करो। ओके, तो देखिए मैं यहाँ पर पहले क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि उचित शीर्षक लिखते हैं। ओके, तो उचित शीर्षक का है तो वो तो हमें गद्यांश पूरा जब तक पढ़ेंगे नहीं तब तक हमें पता नहीं पड़ेगा। गद्यांश को पूरा पढ़ने पर ही उसका शीर्षक पता होता है कि उसमें किस बारे में बात की गई है। अगला है यहाँ पर देखिए, हरियाली किसके कारण होती है, तो ये क्वेश्चन ये हो गया, हरियाली किसके कारण होती है। नेक्स्ट हो गया हरियाली के विनाश का कारण, और यहाँ पर नेक्स्ट हो गया ऑक्सीजन हमें कहाँ से प्राप्त होती है। ओके, तो ये चार क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन शायद रह गया है, कोई नहीं, वो वो भी हम जो है आसानी होगा। तो देखिए ये चार क्वेश्चन है। पहला, हरियाली किसके क्या कारण होती है, हरियाली का विनाश किसके वजह से होता है, और शीर्षक निकालना है, और ऑक्सीजन हमें कहाँ से प्राप्त होती है। तो मैं यहाँ पर अब ये पढ़ने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर जल का जीवन से बहुत महत्वपूर्ण संबंध है। हमारे शरीर में तीन भाग पानी का है, उसी प्रकार धरती पर तीन भाग जल का है। जल के कारण हरियाली और हरियाली से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। तो यहाँ से देखिए जल के कारण हरियाली और हरियाली से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। तो ऑक्सीजन हमें कहाँ से प्राप्त होती है? हरियाली से। यहाँ पर देखिए सीधा सीधा ये लिखा है हरियाली से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। तो यहाँ पर हम ऑप्शन क्या लगाएंगे, हमें हरियाली से ऑक्सीजन प्राप्त होती है। तो ये इसका आंसर मिल गया हमें, ठीक है। आगे पढ़ते हैं और हमें एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि हरियाली किसके कारण होती है। तो देखिए यहाँ पर हमें मिला कि जल के कारण हरियाली होती है, तो भाई इसका आंसर हो जाएगा जल के कारण। तो इसका भी मिल गया। तो दो क्वेश्चन देखिए हमारे फटाफट सॉल्व हो गए। आगे हम पढ़ते हैं अब। परंतु आजकल लोग इंडस्ट्री और रिहायशी भवनों के नाम पर एवं गलत निर्णयों के कारण हरियाली का विनाश कर रहे हैं। तो यहाँ से देखिए हमें हरियाली का विनाश कहाँ से हो रहा है कि लोग जो है वो इंडस्ट्री और रिहायशी, ओके, इंडस्ट्री और रिहायशी भवनों के नाम पर एवं गलत निर्णय के कारण हरियाली का विनाश हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर देखिए इंडस्ट्री, पहला ऑप्शन देखते हैं, इंडस्ट्री रिहायशी भवनों के नाम पर जल का धरती से गलत दोहन। तो ये तो है नहीं है, जल का तो यहाँ पर बात ही नहीं की गई है। यहाँ पर हमें लिखा था कि भवनों के नाम पर और गलत निर्णयों के कारण, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला देखते हैं, इंडस्ट्री रिहायशी भवनों के नाम पर जल का धरती से गलत दोहन और गलत निर्णय के कारण जल का विनाश हो रहा है। तो यहाँ पर जल का कहा है, हमें हरियाली का निकालना है, तो ये भी गलत हो जाएगा। देखिए एक एक शब्द है, बहुत ही जो है ध्यान से नहीं सुनोगे तो गलत भी हो सकता है। अब ये वाला देखते हैं कि इंडस्ट्री रिहायशी भवनों के नाम पर पेड़ पौधों का धरती से गलत दोहन एवं गलत निर्णय के कारण जो है वो हरियाली का विनाश हो रहा है। तो यहाँ से देखिए हमें क्या मिल गया कि गलत दोहन, तो ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि हरियाली का यहाँ पर विनाश हो रहा है गलत दोहन की वजह से, गलत निर्णय की वजह से। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब हमें बचा क्या है, शीर्षक बचा है। तो शीर्षक हम जब तक पूरा नहीं पढ़ेंगे तब तक हमें पता नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से देखिए हमने यहाँ तक पढ़ लिया, जल का धरती से गलत दोहन किया जा रहा है। कहते हैं जल ही जीवन है और बिन पानी सब सून, यानी जल के बिना हम जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते। जल के बिना सारी पृथ्वी पर्यावरण प्रदूषण हो जाएगा, पृथ्वी रहने लायक नहीं रहेगी, इस कारणवश पृथ्वी मानव विहीन हो जाएगी। तो यहाँ पर देखोगे मोस्टली जो है वो किसके बारे में बात की गई है, जल के बारे में बात की गई है। ओके, तो वही हमारा जो है वो शीर्षक हो जाएगा कि इसमें जो है वो जल के बारे में बताया गया है कि जल जो है वो कितना महत्वपूर्ण है हमारी धरती के लिए। तो जो हमारा शीर्षक था देखिए, ये वाला। तो यहाँ पर क्या बताया गया है, जल का महत्व, यानी सेकंड ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। चलिए अगला देखते हैं। चलिए देखिए ये वाला है, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसके बाद जो है हम आ, बाकी के आंसर लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या कहा गया है कि मीरा बहन ने किस आश्रम की स्थापना की। तो यहाँ पर बोला गया है कि मीरा बहन ने किस आश्रम की स्थापना की। चलिए अगला देखते हैं। अगले में बात की गई है आज़ादी के कितने साल बाद मीरा बहन ने आश्रम की स्थापना की, फिर मीरा बहन का जन्म कहाँ हुआ, और मीरा बहन किसे छोड़कर भारत आई थी। और यहाँ पर बात की गई है, ये चाहिए अलग हो गया, तो यही क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर तो हमें मिल गया यहाँ से, ओके यहाँ से स्टार्ट करना है। तो हमें तीन क्वेश्चन मिले कि मीरा बहन जो है वो आश्रम कब स्थापित किया हुआ था और किसे जो है वो छोड़ के आई थी, और आश्रम की स्थापना कब हुई थी, और जन्म कहाँ हुआ था। तो ये क्वेश्चन है, तो हम अब पढ़ने वाले हैं इसको। तो मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन ही पता पड़ गया, ये वाला क्वेश्चन दिया हुआ था जन्म कहाँ हुआ, तो मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ था। ओके, तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगला है, गांधी जी के विचारों पर उन पर इतना असर हुआ कि वे अपना घर और अपने माता-पिता को छोड़कर भारत आ गईं और गांधी जी के साथ काम करने लगीं। आज़ादी के पाँच साल बाद उन्होंने उत्तर प्रदेश के एक पहाड़ी गांव गेवली में गोपाल आश्रम की स्थापना की। तो देखिए यहाँ पर आश्रम की स्थापना कहाँ गया हमारा, आज़ादी के कितने साल बाद। देखिए ये तो ये बात मिल गया हमें आज़ादी के कितने साल बाद, तो आज़ादी के कितने साल बाद, पाँच साल बाद। देखिए यहाँ पर पढ़ा गया है, तो आज़ादी के पाँच साल बाद उन्होंने जो है वो उत्तर प्रदेश में एक पहाड़ी पर जो है वो आश्रम की स्थापना की थी। तो यहाँ पर देखिए आज़ादी के पाँच साल बाद उन्होंने आश्रम की स्थापना की। तो ये जो है इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। बाकी में नौ साल दिए हुए हैं, आठ साल दिए हुए, सात साल दिए हुए, तो ये गलत हो जाएगा। आगे कि मीरा बहन ने किस आश्रम की स्थापना की, तो मीरा बहन ने यहाँ पे देखिए किस आश्रम की, गोपाल आश्रम की स्थापना की। तो ये भी हमारा यहाँ से मिल गया। तो मीरा बहन ने गोपाल आश्रम की स्थापना की, तो ये भी हमारा सॉल्व हो गया। ओके, अब कौन सा बचा हमारा, ये हो गया हमारा, ये वाला आश्रम हो गया। और नेक्स्ट था आश्रम पाँच साल बाद, ये भी हो गया हमारा। और मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ था, ये भी पता पड़ गया। मीरा बहन किसे छोड़कर भारत आई थी, तो यहाँ पे देखिए हमने बात की गई थी तो गांधी जी के विचारों पर उनका असर हुआ, वे अपना घर और उनके माता पिता को छोड़कर भारत आई थी। ओके, तो यहाँ पे देखिए मीरा बहन किसको छोड़कर, मीरा बहन घर और अपने माता पिता को। तो यहाँ पे देखिए मीरा बहन घर और अपने माता पिता को छोड़कर भारत आई थी, तो इसका भी हमारा फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो देखिए बाकी अब हमें आगे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, यहीं पे हमें ऑप्शन मिल गए, बाकी और जो है वो हमें करना भी नहीं है सॉल्व, आगे हमें और पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि हमें यहाँ पर मिल गए। अब मान लो आप प्रश्न जो क्वेश्चन दिए हो वो नहीं पढ़ते तो आपको पूरा पढ़ना पड़ता है, ये पूरा आप पूरा पढ़ते तो आपको टाइम वेस्ट होता। हमें जो है यहाँ पर ही, यहाँ पर जो है वो पूरा सब कुछ हमें यहीं पे मिल गया, तो आगे पढ़ने की हमें ज़रूरत ही नहीं। तो ये फ़ायदा होता है कि आप क्वेश्चन पहले पढ़ लिया करो, उसके बाद जो है ये गद्यांश पढ़ा करो। ओके, चलिए अब हम अगला देखते हैं। तो अगले में देखिए ये वाला है। ओके, तो इसमें जो है हमें एक दो तीन चार, तो इसमें भी चार। ओके, तो अब हम इसको देखते हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे उसके बाद जो है हम आंसर निकालेंगे। तो इस गद्यांश को पढ़कर इसके शीर्षक हमें निकालना है, तो वो हम पूरा पढ़ेंगे तभी पता पड़ेगा। ठीक है, अगला यहाँ पर देखते हैं क्या कहा गया है कि इस गद्यांश को पढ़कर बताइए जी कि गांधी जी किस बात के लिए समझौता नहीं करना चाहते। ओके, तो यहाँ पर हमें निकालना है कि गांधी जी जो थे वो किस बात के लिए समझौता नहीं करना चाहते थे। ठीक है, ये क्वेश्चन ये हो गया। अगला है गद्यांश को पढ़कर बताइए कि गांधी जी ने स्त्री की तुलना किससे की। ठीक है, अगला है गद्यांश को पढ़कर बताइए कि गांधी जी ने किसे असुविधा ना होने के बारे में बात करते हैं। असुविधा ना होने के बारे में बात करते हैं, तो किसकी असुविधा ना होने के बारे में बात की है, तो ये पूछा गया है। तो और अब हम निकालते हैं, देखिए तो अब हम पढ़ेंगे कि महिलाओं की महती भूमिका के बारे में गांधी जी ने कहा कि स्त्रियों के अधिकार के प्रश्न पर मैं किसी प्रकार का समझौता करने के लिए तैयार नहीं हूँ, तो वह उनका जन्मसिद्ध अधिकार है। ओके, तो जन्मसिद्ध अधिकार है और क्वेश्चन हमारे थे ये वाले। ठीक है, जन्मसिद्ध अधिकार है, मेरी राय में उन्हें किसी प्रकार की असुविधा नहीं होनी चाहिए। स्त्री घर की स्वामिनी है, पुरुष रोटी कमाता है, वह उसे सबको बांटती और खिलाती है, घर का रखरखाव और बच्चों का पालन करती है, वह राष्ट्रमाता है। तो देखिए हमारा एक तो ये मिल गया कि समझौता नहीं करना है, तो यहाँ से देखिए किसी प्रकार का समझौता नहीं करना चाहते थे, तो किसके लिए, इस स्त्रियों के असुविधा के लिए। ओके, तो स्त्रियों के असुविधा की बात की गई यहाँ पर, स्त्रियों के अधिकार के प्रश्न पर मैं किसी प्रकार का, तो यहाँ पे देखिए अधिकार ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, गांधी जी स्त्री के अधिकारों के प्रश्न पर किसी प्रकार का समझौता नहीं करना चाहते थे। तो ये एक ऑप्शन हमारा ये मिल गया इसका। आगे हमें क्या बोला गया है कि स्त्री को जो है वो राष्ट्रमाता कहा गया है। तो देखिए यहाँ पर ये वाला हो गया हमारा एक, स्त्री की तुलना किससे कर दी, राष्ट्रमाता से कर दी। और अगला जो है वो यहाँ पर क्या बोला है, सुविधा ना होने के बारे में बताया। तो भाई किसकी सुविधा, स्त्रियों के बारे में कहा गया है कि इस, आ, किसे इस असुविधा ना होने के बारे में, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। ओके, तो स्त्रियों का ये हो गया। आगे अगर हम बात करें तो और क्या बचा है हमारा, ओके ये भी हो गया, ये भी हो गया और ये भी हो गया हमारा। अब ये देखिए इसमें किसकी बात की गई है, मोस्टली जो है वो स्त्री के बारे में बात की गई है हमारे। तो जो शीर्षक होगा हमारा वो स्त्री पर ही रहेगा, क्योंकि स्त्री के बारे में बात की गई, उसके अधिकार के बारे में बात की गई है, उसकी तुलना की गई है राष्ट्रमाता के रूप में। तो यहाँ पर हमने देखा कि सब कुछ जो है वो स्त्री के ऊपर जो है वो कहा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्त्री। तो स्त्री जो है वो हमारा इसका शीर्षक रहेगा। तो ये थे हमारे क्वेश्चन आज के। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपको गद्यांश को सॉल्व करना है। पहले क्वेश्चन पढ़ना है, उसके बाद जो है वो गद्यांश दिया हुआ उसको पढ़ना है और क्वेश्चन को ध्यान में रखना है। ऐसे नहीं है कि आपने पढ़ लिया और मतलब ऐसे ही पढ़ लिया और भूल गए। तो इतना तो थोड़ा तो अगर आप पढ़ लोगे तो थोड़ा तो याद रहता ही है हाल ही में कि हमें पूछा क्या क्या गया है। ओके, या फिर आप लिख लिया करो कि ये क्वेश्चन पूछे गए हैं तो हाल वहाँ पर पता पड़ जाएगा। ओके, तो ये थे आज के क्वेश्चन और बाकी के जो भी शिफ्ट हैं तो वो आप कर सकते हो। ये मेरा थोड़ा, अगर मैं बाकी और शिफ्ट कराऊंगा तो वो कुछ मतलब नहीं है, इसी बेस पर रहेंगे। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें। और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.